घर और किचन से जुड़ी कुछ ऐसी टिप्स जो बहुत ही खास होते हैं काम को तो आधा कर देते हैं और साथ ही में टाइम और पैसा दोनों की ही बचत कराते हैं तो आज ऐसे ही कुछ यूसफुल टिप्स लेकर आचुकि हूँ जो आपको बहुत पसंद आएंगे तो हेलो एवरिवन आपका में चनल पर स्वागत हैं कैसे हैं आप सभी लोग उमीद करती हूँ रोज की तरह आप सब अच्छे होंगे तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं तो आज की मेरी पहली टिप है इन लाइटर्स को लेकर क्या होता है हम लोग कीचन में खाना बनाते हैं तो भीगे हाथों से लाइटर को छू लेते हैं या कभी तेल ही किरिया चाहे अभी जैसे बरसात का टाइम है तो इसमें मौश्टर चला जाता है जिसके विज़से लाइटर अच्छे से काम करना बंद कर देता है तो इसको ठीक करने के लिए जैसे हम किचन में खाना बना रहे होते हैं तो उस वक्त जब गैस ओफ करते हैं तो हमारा बर्नर काफी जादा गरम रहता है तो उस वक्त हम इस ट्रीक को फॉलो करके अपने लाइटर को सही कर सकते हैं आपको इस तरीके से बढ़र 12 की फसा देना है अप उसको छोड़ दे जब तक आपका बढ़र गरम है तो उसकी जवज़ेसे जोभी लाइटर के अंदर मॉस्य जो गया होगा वह बिल्कुल ड्री हो जाएगा और आपका lighter जो है ना बहुत अच्छे से काम करने लगेगा तो एक बाइस को जरूर ट्राय करके देखेगा अगर आपको साथ ये problem होती है तो तो चलिए देख लेते हैं आज का अगला useful tip कौन सा है तो इस तरीके के choppers को लेकर हम लोग जब भी प्याज वगरा कुछ chop करते हैं तो आप देखते होंगे हमारे जो ये chopper का धकन है इसमें लग जाता है जिसके वज़े से इसे हमें बार बार धोना भी पड़ता है और इसके जो ये thread जो रसी होती है वो बहुत जल्दी खराब हो जाती है जिसके वेसे तूट जाता है और हमारा जो chopper है वो खराब हो जाता है तो इसको ये problem ना हो इसके लिए आप इस तरीके का एक polythyn ले ले और इस polythyn को जो भी ये chopper का जो ढ़कन है ना इसके नाप से आप इसको कट कर ले कट करने के बाद क्या होगा कि आपको जो भी chopper है ना वो बिल्कुल भी खराब नहीं होगा अगर आप में चैनल पर पहली बार आया है तो में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और आज का वीडियो यूस्फुल लगेगा तो प्लीज इसको लाइक भी जरूर करिएगा तो इस तरीके से में धकन नाप का इस तरीके का दो पॉलिजटिन की काट कर रेडी कर लिया है और इस तरीके से कोना करने के बाद आप इसको थोड़ा सा कट कर दे ताकि हमें जो भी चॉपर का Cayp है ना उसके अंदर डालने में easier और हमारा चॉपर जो है वह अच्हे से वर्क करें तो इस तरीके से आप उसको ढ़कन पर लगा कर लगा देंगي ना उसके बाद आप जो भी उसके अंदर vegetable cut करेंगे तो बिल्कुल भी आपका जो भी vegetable का जो पानी है या vegetable है वो बिल्कुल भी धकन पर नहीं आएगा जो भी आएगा वो इस plastic पर ही आएगा तो जिसके कारण आपको जो धकन है वो बिल्कुल खराब नहीं होगा तो चलिए देख लेते हैं आज का अगला useful है कौन सा है हम सब को इस तरीके से candle कभी ना कभी जलाने की जरूत पड़ जाती है कभी कभी light कर जाती है तो हमें या फिर इंवर्टर काम नहीं करता है तो हम इस तरीके candle जलाता है लेकिन यह बहुत जल्दी जल जाता है तो इसको ध अच्छे से उसको पैक कर देना है तो आप इस तरीके से करने के बाद आप देखिएगा जो भी आपका candle जब भी आप जलाएंगे ना तो बहुत देर तक वह जलेगा जितना जल्दी वह आम तो पर खतम हो जाता था उतना जल्दी यह खतम ही होगा तो मैं आपको एक बढ़ करते हैं आज के अगले हैक की तरफ तो इस तरीके से अभी जैसे बरसात का टाइम आ गया है तो हमाई जो भी डाल वेगरा होते हैं वह बहुत जल्दी उसमें कीड़े पढ़ने लगते हैं तो उसको सेक्योर करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है बस हमाई पास जो सुगो होती है उसस तरली की सुछ होती है और उसमें कोई भी लैसुन की स्मेल दाल में से नहीं आएगी बहुत अच्छा यह तरह क्यों तो जिन से हमारे नल काफी ज्यादा में चलते तो एक बार इसको भी जरूर तो आगली है कीतरफ हम लोग जब भी सब रहले हैं एक यह बहुत लोग की शिकायत होती है कि चलनी में आटा चिपकने लगता है आटा हो या फिर मैदा हो या सूजी हो तो इस तरीके से चालने पर क्या होता है कभी कभार चलनी में आटा चिपकने लगता है तो उसको दूर करने के लिए आप इस तरीके से चूडियां ले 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 और द और आपको कोई भी दिकत नहीं होगी एक बाइस ट्रिक को जरूर फॉलो करके देखेगा बहुत यूसफुल है तो चलिए इसी चूडी को लेकर ही एक और हैक देख लेते हैं हमारा जो यह ग्रेटर होता है कभी कभार यूज करते करते इसकी जो धार होती है वह बहुत ही मोट जाती है आप आगे पीछे दोनों साइड में इसको इस तरीके से अगर रब करिएगा ना तो बहुत ही अच्छे से इसकी जो धारत तेज हो जाएगी आपको बाहर ले जाके इसको तेज कराने की जूरत नहीं पड़ेगी तो चलिए देख लेते हैं आज का अगला है कौन सा इस तरीके के एरिंग्स जो होते हैं सबको बहुत आटिफिशल पहनना पसंद होता है पर यह सबको सूट नहीं करता है क्योंकि इसका जो यह डंटी होती है यह लुहे की बनी होती है जिसके वज़े से बहुत लोगों को स्वेलिंग कान में या रेडिश हो जाता है या फिर पाझ को लगा लगाए तो इसको दूर करने के लिए आपको क्क्या करना या लैसन तो हम सबके घर में आसानी से मिल जाता है तो बस इसको आपको यूज करना है तो इस सारीके से आप एक लैसन उसमे का लेए जो भी आपके पहनने लेसर्ट के दिया होता है वो आपके जो वार हमी की डंटी गते हैं अच्छा इंसर्ट करना है तो इस लिए इसलिए जो भी में प्रॉबलम यरिटेशन की प्रॉबलम फोरिया सूजन तो वह प्रॉबलम आपको नहीं होगी तो ये थे मेरे आज के कुछ यूसफुल हैक्स इन में से कौन सा आपको टिप सबसे ज़्यादा पसंद आया है प्लीज कमेंट बॉक्स में ज़रूर पताईएगा मैं से यूसफुल वीडियो आपके लिए लेकर आती रहती हूँ प्लीज मेरे वीडियो को शेयर भी जरूर करिएगा जितना जाधा साधा हो सके आपका वीडियो पूरा देखने के लिए दिल से थैंक्यू मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई